हेलो बच्चों नमस्कार, welcome to study with Sachin sir. दोस्तों important question की सीरीज में हम पांचवी सीरीज पर पहुंच चुके हैं और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इसमें इस बार ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए हैं कि अगर आप देखेंगे तो कहेंगे कि वाकई में मज़ा आ गया सर। तो चलिए क्वेश्चन को देखिए और कॉपी पेन लेकर बैठिए, बिना कॉपी पेन लेने बैठना नहीं, कॉपी पेन लीजिए और बैठिए, उसके बाद सभी प्रश्नों को हल कीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, बताइए इसका उत्तर क्या होगा। कह रहा है रूट में दो की घात चार प्लस घन करड़ी चौंसठ प्लस चौमूल दो की घात आठ, इसका मान क्या होगा? बताइए जल्दी से इसका उत्तर क्या होगा। देखिए रूट लगा है यहाँ पर, यहाँ पर क्या लगा है घन करड़ी, और यहाँ पर क्या है दो की घात आठ है, और यहाँ पर चौमूल है। चौमूल रहेगा चार का जोड़ा, घनमूल रहेगा तीन का जोड़ा, वर्गमूल रहेगा दो का जोड़ा। ठीक है, तो चलिए भाई इसको हल करते हैं। देखिए यहाँ पर रूट में दो की घात चार है, रूट में दो की घात चार का मतलब है जब ये बाहर निकलेगा तो वर्गमूल में दो का जोड़ा यानी दो की घात दो निकलेगा। अब यहाँ पर देखो चौंसठ है और चौंसठ का जो क्यूब किसका होता है चार का, यानी चार को हम तीन बार लिखेंगे गुणा करेंगे तो चौंसठ होगा, यानी घन करड़ी में तीन का जोड़ा तो यहाँ पर चार हो जाएगा प्लस, अच्छा उधर भी प्लस है तो यहाँ पर प्लस होगा, यहाँ पर क्या होगा प्लस होगा, प्लस यहाँ पर चार प्लस दो की घात आठ है, मतलब कि दो को आठ बार लिखेंगे चार बार मिलाएंगे तो जोड़ा बनेगा। सीधा आप करिए चार से आठ में भाग, चार दूनी आठ यानी दो की घात दो बचेगा। दो की घात दो होता है चार प्लस चार, दो की घात दो होता है चार, चार चार आठ चार बारह। इसमें आ रहा आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, बारह इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बारह। अगला प्रश्न आपके सामने आने वाला है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, जल्दी से आप कॉपी पेन लेकर बैठें और इसका उत्तर बताएं। बताइए, कह रहा है कि वह सबसे छोटा धन पूर्णांक क्या है, वह सबसे छोटा धन पूर्णांक क्या है जिसे तीन सौ बानवे में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होती है। ऑप्शन है छः, पाँच, तीन, दो। ट्राई करिए एक बार, फिर बताइए इसका उत्तर क्या होगा। ट्राई करिए एक बार, फिर आप बताएंगे कि इसका सही उत्तर क्या होगा। ठीक है, ट्राई करिए एक बार, फिर बताइए, जल्दी से जल्दी से बताइए इसका उत्तर क्या होगा। चलो भाई देखते हैं इसका सल्यूशन क्या होगा। देखिए जब भी इस टाइप के सवालें आए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो भी फैक्टर दिया रहे उसका आपको गुणनखंड करना है। जो भी यहाँ पर संख्याएं दी, दी गई रहेंगी सबसे पहले उसका आपको गुणनखंड करना है। जैसे तीन सौ बानवे है, तीन सौ बानवे का आप गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे सात गुणे सात ये आएगा।
अब पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या कह रहा है कि कौन सी संख्या जोड़ी जाए या किस संख्या से गुणा किया जाए कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए, किस संख्या से गुणा किया जाए कि यह पूर्ण वर्ग बन जाए। तो देखिए इसमें किसका जोड़ा बन रहा है और किसका जोड़ा नहीं बन रहा है। जैसे दो का जोड़ा बन गया, सात का जोड़ा बन गया, ये दो अकेला बच गया। अगर इसको एक जोड़ीदार मिल जाए तो ये भी पूर्ण वर्ग बन जाएगा, मतलब दो ही चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई अगला प्रश्न देखते हैं। चलो भाई बताइए इसका उत्तर क्या होगा। घन करड़ी में आठ है, बटे में रूट में सोलह है, डिवाइड है हंड्रेड अपान फोर्टी नाइन, फिर मल्टीप्लाई घन करड़ी एक सौ पच्चीस किसके बराबर है। सॉल्व करिए और बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न को पहले आप नोट करें कॉपी में, नोट करने के बाद फिर आप इसको सॉल्व करें और सॉल्व करने के बाद आप इंतजार करें, फिर आपको समझाया जाएगा, फिर आप मिलाएं कि आपका प्रश्न सही है या गलत है। अगर सही होगा तो बहुत अच्छी बात है, गलत हो तो उसे नोट करें। चलो यहाँ पर देखिए घन करड़ी है और घन करड़ी यानी कि आठ, आठ का घनमूल यानी कि इसका घनमूल दो होता है, सोलह का क्या होता है चार, डिवाइड का चिन्ह लगाइए, सौ का दस होता है, उनचास का सात होता है, एक सौ पच्चीस पाँच, दो बटा चार मल्टीप्लाई करिए, सात बटा दस गुणे में क्या है पाँच, काटिए भाई, पाँच दूनी दस, दो से दो कट गया, सात बटा चार बचा, क्या बचा सात बटा चार, यही आपका सही उत्तर होगा, सात बटा चार यानी पहला ऑप्शन सही होगा। तो आप इसे नोट करें और देखें कि अगर आपने लगाया है तो मिला लीजिए कि सही है कि गलत है, और गलत है तो नोट कर लीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बताओ भाई, बताओ इसका उत्तर क्या होगा। पचास बटा यक्स बराबर यक्स बटा बारह पॉइंट पाँच हो तो यक्स का मान क्या होगा। बढ़िया सवाल है, यक्स का मान क्या होगा अगर ऐसा ऐसा कंडीशन दिया है तो। सिंपल है। चलो भाई देखते हैं। देखिए सबसे पहले आप इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कराएं। जब क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो इधर यक्स स्क्वायर हो जाएगा और इधर पचास गुणे में बारह पॉइंट पाँच हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इसका पॉइंट हटा सकते हैं, इधर से यक्स हटाएंगे इधर रूट हो जाएगा, पचास गुणे पॉइंट हटाएं तो एक सौ पच्चीस बटा में क्या हो जाएगा दस, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। यहाँ पर पाँच है, एक सौ पच्चीस को पाँच तीन बार लिखा जा सकता है, एक सौ पच्चीस को पाँच तीन बार लिखा जा सकता है। तो भाई ये वर्गमूल है और वर्गमूल में दो दो का जोड़ा बनता है, तो एक पाँच निकला यहाँ से, फिर एक पाँच निकला, और पाँच और पाँच का गुणा होता है पच्चीस, यानी आपका पहला ऑप्शन नहीं, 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 नहीं पहला नहीं होगा।
डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, इसमें है 25 केवल यही होगा, तो डी ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, बताइए जल्दी से इसका उत्तर क्या होगा। चलो भाई बताइए, पच्चीस गुणे तिरसठ भागे सात प्लस सत्ताईस माइनस दो, पच्चीस गुणे तिरसठ भागे सात फिर प्लस सत्ताईस माइनस दो, कह रहा है इसका मान क्या होगा। जल्दी से आप लगाएं फिर बताएं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। चलो अभी तक आप लगा लिए होंगे, चलो भाई देखते हैं। सबसे पहले आप डिवाइड करें, पच्चीस गुणे सात नवाई तिरसठ प्लस सत्ताईस में दो घटा तो कितना बचेगा पच्चीस, पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस प्लस पच्चीस मतलब दो सौ पचास, यही आपका सही हो गया option number D. Option number D बिल्कुल राइट आंसर है, ये आपका उत्तर है। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, बताएं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। चलो देखते हैं, बताओ भाई। पाँच माइनस मापांक माइनस दस प्लस मापांक में पंद्रह माइनस मापांक में माइनस बीस प्लस मापांक में पच्चीस, ये जो ऐसे लाइन खींची इसे मॉड कहा जाता है या मापांक, ठीक है, हिंदी में मापांक, अंग्रेजी में मॉड कहा जाता है। और इसका रूल्स होता है कि इसके अंदर जैसे कोई भी नंबर माइनस में लिखा है तो वो आएगा प्लस में हो जाएगा, और अगर प्लस में लिखा है तो वो प्लस में ही रहेगा। मतलब मापांक हमेशा पॉजिटिव नंबर देता है, निगेटिव वैल्यू नहीं देता। तो आप इसको सॉल्व करें, थोड़ा सा नया क्वेश्चन लाने का प्रयास किया है। देखो पाँच ऐसे लिखा है माइनस मापांक के अंदर कितना है माइनस दस, हमने बताया मापांक से कोई भी चीज़ बाहर आएगी हमेशा पॉजिटिव रहेगी, प्लस पंद्रह वैसे रहेगा, माइनस मापांक से बाहर आएगा वैसे रहेगा, प्लस पच्चीस, ठीक है, ये बीस है। अब इसमें देखिए भाई पच्चीस और पंद्रह और पाँच यही तीनों प्लस में है, तो पच्चीस पाँच तीस दस चालीस, चालीस पाँच पैंतालीस, पच्चीस में पाँच जोड़ेंगे तीस, तीस में पंद्रह जोड़ेंगे पैंतालीस, पैंतालीस, और ये दस और बीस दोनों माइनस में जोड़ लीजिए, बीस दस कितना हो जाएगा तीस, घटाएंगे बचेगा पंद्रह, यानी आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। ठीक है, चलिए भाई बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। बहुत ही बढ़िया सवाल है, जल्दी से आप इसे हल करके बताएं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। बताइए भाई जल्दी से कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा।
चलिए अगर आप लगा ली हो तो देखते हैं। देखिए इधर है माइनस तेरह माइनस प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, दो से छः में भाग करेंगे दो तीन छः तीन बार गया, यहाँ पर प्लस चिन्ह है, ये माइनस पाँच और माइनस चार इन दोनों गुणा करेंगे तो प्लस में बीस हो जाएगा। तेरह में तीन जोड़ेंगे माइनस सोलह प्लस बीस, बीस में सोलह घटाएंगे प्लस का चार, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए भाई इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं, बहुत ही important question है, एक बार आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद हम आपको बताते हैं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। चलो सॉल्व करते हैं, देखते हैं। देखिए भाई यहाँ पर डिवाइड है, इसको हम मल्टीप्लाई में कर देते हैं, तीन ऊपर हो जाएगा दो नीचे, ये कटेगा नहीं, चार पंचे बीस, तीन त्रिका नौ, माइनस का का मतलब होता है गुणा, तीन से काटेंगे दो बार जाएगा, दो से चौदह हो गया, बटम क्या हो गया तीन, तीन से तीन कट जाएगा, दो नौ और तीन का लासा हो जाएगा अठारह, दो नौ अठारह प्लस नौ दूनी अठारह, बीस दूना चालीस, माइनस तीन छंग अठारह, चौदह छंग चौरासी, तो चौरासी में नौ जोड़ लीजिए, क्योंकि भाई ये दोनों माइनस प्लस में इसको जोड़ लीजिए, उसके बाद घटा दीजिए, या फिर आप इसमें जो है क्या करेंगे कि चलिए जोड़ लेते हैं, ये माइनस में है, ये तो माइनस में ये नहीं जुड़ेगा, ये जुड़ेगा, चालीस नौ कितना हो गया उनचास माइनस चौरासी बटे क्या हो जाएगा अठारह, नौ में से चार गए पाँच, उल्टा घटा दिए, इधर से घटेगा माइनस चिन्ह लगेगा, माइनस चौदह में से नौ गए पाँच, यहाँ बचा सात, सात में चार गए तीन, पैंतीस बटा अठारह, भाग करेंगे तो ये जाएगा सही बटा में माइनस एक सही सत्रह बटा अठारह। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सही है, पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। <clears throat> तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही प्रश्न, अगले वीडियो में मिलेंगे नए प्रश्नों के साथ, तब तक इस सीरीज को जारी रखिए और शेयर करते रहिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।